हलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का PCS Classes में आज हम आपके Lucent GK के 100 MCQ लगाने वाले हैं और यह जो आपके कोशन होंगे जिव बिग्यान से कोशन होंगे तो वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा और लाइक और सेयर करना मत भूलिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप प्लीज सस्क्राइब करिएगा तो चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए सीधे हम कोशन आंसर पर बात करते हैं देखिए आपका आज का पहला कोशन दे रहा है कि जिव बिग्यान के जनक कौन है तो इसका सेय उत्तर आपका हो जाएगा और अरस्तु है इसके आगे कोशन आपका दे रहा है कि वह नस्पत्ती भी ज्ञान के जना कौन है तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा थियो प्रेश्टस है इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन दे रहा है कि बाइलोजी सब्द का प्रियोक सरव्रथम कृष्णे किया था इसका से उत्तर आपका हो जाएगा लैमार्क तथा ट्रेवी रेनस के द्वारा किया गया था इसके आगे कोशन आपका दे रहा है कि सरीर में खून की कमी होने को क्या कहते हैं तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा एनिमिया कहा जाता है इसके आगे चलिए और देखिया आ यंत्रन मस्तिक के किस भाग में किया जाता है तो इसका से उत्र आपका हो जाएगा मेडूला अबलागेंटा से मेडूला अबलागेंटा में किया जाता है इसके आगे कोशन आपका दे रहा है कि कौन सा हार्मोन लोडो और उडो हार्मोन कहलाता है तो इसका से उत्र आपका हो सब्सक्राइब इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन देता है कि फाइको लॉजी में किसका अध्यान किया जाता है तो फाइको लॉजी में आपका सेवालों का अध्यान किया जाता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि फलों का अध्यान किया आता है तो फलों को अध्यान जो होता है इसे हम Pomology के नाम से जानते हैं इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन है कि प्रियोग साला में सरुप्रथम DNA का संसलेसर किषने किया था तो इसका से उतर आपका हो जाएगा खुराना के द्वारा किया गया था इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन है कि मनुस्य में दिव गुणित क्रूमसूम की संख्या कितनी है तो 23 जोड़ी होती है इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन दे रहा है कि एक समान्य मानों सरीर कोशिका में गुर्ण सूत्रों की संख्या कितनी होती है तो 46 गुर्ण सूत्र होते हैं इसके आगे कोशन आपका दे रहा है कि मनुष्य में नर का गुर्ण सूत्र सम मिसरन होता है तो X और Y होता है इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि नवजात सिसु के लिंग का निधारा किससे वनसानुगा तो हुए गुर्ण सूतर द्वारा किया जाता है तो आपके पिता के गुर्ण सूतर के माध्यम से किया जाता है इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि गुर्ण सूतर में होते हैं तो गुर्ण सूतर में आपके DNA और आपका प्रोटीन होता है इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन दे रहा है कि मनुस्य ने कौन से क्रोमसोम के मिलने से बालक का जन्म होता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा पूरुस का वाई और इस्तिरी का एक गुर्ण सूतर के मिलने से बालक का जन्म होता है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन दे रहा है कि असूद धरक्त किस में बहता है तो असूद धरक्त आपके सीराओं में बहता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मनुस्य के सरीर में सबसे बड़ी ग्रंथी कौन सी है तो यक्रित ग्रंती सबसे बड़ी ग्रंती है इसके आगे चलिए और देखें आपका अगला कोशन है कि मनुष्य में मादा, जनन, अंग से किस हर्मोन का स्राह होता है तो इसका से उतराब कहो जाएगा रिलेक्सिन हर्मोन का स्राह होता है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि प्रकास संसलेसर के दवरान निकली अक्सीजन किसा से उत्पन होती है तो इसका से उत्रापका हो जाएगा जल से उत्पन होती है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि क्लोरोफिल नामक पदार्थ कहां उपस्तित होता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा पौधों की कोशिकाओं में उपस्तित होता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मनुस्य में एचिक गतियों का नियांतर किसके द्वारा किया जाता है तो इसका उतर आपका हो जाएगा सेरी ब्रह्म के द्वारा किया जाता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि पौधे में प्रकास संसलेसर के किरिया कब होती है तो सूरी के प्रकास के स्टाइम होती है इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि पोधे अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं तो प्रकास संसलेसर के माधियम से अपना भोजन बनाते हैं इसके आगे आगे आपका अजला क्योचन है कि अमीबा में भोजन का अंतोग रहण किसके द्वारा होता है तो इसका से उत्र आपको हो जाएगा कूट पर क्या है तो गाजर एक प्रकार का जड़ होता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि आलू का खाने योग ये भाग कौन सा है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा तना खाने योग ये भाग है आलू का इसके आगे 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 कोशन है कि प्याजी में खाद दिभा कौन सा है तो इसका भी सई उतर आपका हो जाएगा ताना इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि सबसे लंबा जीवित ब्रीच कौन सा है तो सिक्वा जो ब्रीच होता है ये आपका सबसे लंबा जीवित ब्रीच होता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि तारपीन का तेल कहां से प्राप्ट किया जाता है तो चीन के पिर्ण से प्राप्त किया जाता है तो चलिए इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन है कि बास को किसमें वर्गी कृत किया जाता है तो बास को आपके घांस में वर्गी कृत किया जाता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि जैवव इंदन के बीज इस से प्राप्ट होता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा जैट ट्रोफा के बीज से प्राप्त किया जाता है इसके आगे आपको देखी यह अगला कोशन देरा है कि पादप रोगों का सबसे उतर दाई कारक कौन सा है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा फफोधी है इसका कोशन देरा है कि हरित बाली रोग किस फसल से समंदित है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा बाजरा से समंदित है इसके आगे चलिये और देखिये आपका अगला कोशन देरा है कि टिका रोग किस फसल से समन्दित है तो इसका सई उतर आपका हो जाएगा मुंग फली से समन्दित है इसके आगे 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 कोशन है कि दधान का प्रसिद रोग खायरा रोग किसे के कारण से होता है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा जस्ता की कमी के कारण होता है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि नीबू का कैंकर रोग किसे से होता है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा जीवान से होता है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि आलू में ब्लैक हर्ट का कारक कौन है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा आक्सीजन की कमी के कारण होता है इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन दे रहा है कि करनाल बंट नामक विमारी किसा से समंदित है तो इसका सही उतर आपका हो जाएगा गेहुं से समंदित है इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन दे रहा है कि वंसा गती के अध्यान से संबंधित जीव विज्ञान की साखा को क्या कहते हैं तो इसे हम अनुवानसकी कहते हैं इसके आगे देखिए आपका अगला कोचन दे रहा है कि अनुवनसकी के जनक बैज्ञानिकोंने तो ग्रेगर मैंडल है इसका सही उतर हो जाएगा इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोचन है कि जीन सब्द का सरप्रतम प्रियोक किस ने किया था तो जुहान सन के द्वारा किया गया था इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन दे रहा है कि किसके द्वारा अनुवनसिक्ता के विज्ञान को अनुवनसिकी कहा गया है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा बेटसन के द्वारा कहा गया है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि वह अनुवांस की उत्त परिवर्तन किसमे होता है तो इसका से उत्र आपका हो जाएगा क्रोमसों में होता है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि मनुस्य के सरीर में कुल कितनी हडिया होती है तो 206 हडि होती है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि मानो सरीर की सबसे छोटी हडी कौन्सी है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा इस टेपीज हडी सबसे छोटी हडी है अगला कोशन है कि मानो सरीर की सबसे लंबी हडी कौन्सी है तो यह आपका इसका से उतर आपका ह हो जाएगा फीमर की हड़ी सबसे लंबी हड़ी है इसके आगे अगला कोशन है कि मानोश शरी के किस अंग की हड़ी सबसे लंबी हड़ी है तो वही आपका फीमर यानि की जांग की जो हड़ी होती है सबसे लंबी होती है इसके आगे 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 अगला कोशन है कि लार में कौन सा एंजाइन पाया जाता है तो लार में आपका टाइलीन नामक एंजाइन पाया जाता है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि पेट में भोजन को पचाने के लिए किसर की खास अवसकता होती है तो एंजाइम की खास अवसकता होती है भोजन को पचाने में देखें इसके आगे आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि सोठे समय रक्ते दाब में क्या परिवर्थन होता है तो इसके सही उतर हो जाएगा कि रक्ते दाब आपका गहट जाता है चलिए इसके आगे आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि स्वस्त मनुस्य में प्रती मिनट हिर्दय अस्पंद कितनी बार होता है तो इसका सही उतर आपका हो जाएगा 72 बार होता है इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि मानो हिर्दय में कितने कोश्ट होते हैं तो इसका सही उतर हो जाएगा आपके चार कोश्ट होते हैं इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि दोड़ लगाते समय मनुष्य का रक्त चाप में क्या परिवर्टन होता है तो रक्त चाप आपका बढ़ जाता है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि मानोव सरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है तो पलीहा आपका सही उतर हो जाएगा इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन दे रहा है कि रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है तो हुमोगलोबीन के कारण होता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि हिमोगुलोबिन किसका महत्पून घटक है तो RBC का प्रमुक घटक माना जाता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि मानोव सरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है तो पलीहाखो कहा जाता है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि लाल अरक्त कड़िकाओ किस नाम से जानी जाती है तो इसे हम इरोथ्रोसाइट के नाम से जानते हैं इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मनुस की लाल रक्त कड़िकाओ का जीवन काल कितना होता है तो 120 दिन होता है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि मानोश सरीर में लाल रक्त कण का निर्मान कहा होता है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा अस्ति माजा में होता है इसके आगे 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 देखिया अगला कोशन दे रहा है कि सफेद रक्त कण का मुख्य कार क्या होता है तो इसका सई उत्तर आपका हो जाएगा रूख प्रतिरूद रूधक छमता धारण करना इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन दे रहा है कि रक्त समू की किसने की थी तो लाइन इस्टिनर के द्वारा किया गया था रक्त समू की खोज इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मानो मस्तिक्स में बुद्धी का केंदर क्या होता है तो इसका सरी उत्तर आपका हो जाएगा सेरे ब्रम होता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मनुष्य के मस्तिक का सबसे बड़ा भाग कौन सा है तो प्रम मस्तिक जो होता है यह आपका मनुष्य के मस्तिक का सबसे बड़ा भाग होता है इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि मानो शरीर की सबसे बड़ी कोशी का कौन है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा तंत्री का कोशी का सबसे बड़ी कोशी का है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि मुत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा इवरोक्रोम की मौजूदगी के कारण होता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मानो सरीर की किस ग्रंथी को मास्टर ग्रंथी कहा जाता है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा प्यूस ग्रंथी को कहा जाता है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि मनुस्य के सरीर की सबसे छोटी गरंथी कौन सी है तो पिट्रियूटी गरंथी जो हती है या आपकी सबसे छोटी गरंथी मानी जाती है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोशन है कि कुट्टे के काटने से कौन सा रोग फैलता है तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा रैबीज रोग फैलता है इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन देराई कि सेव में कौन सा तत्त अधिक पाया जाता है तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा लोहा सबसे ज़्यादा पाया जाता है इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन देरा है कि उर्जा उत्पाधन के लिए कोसी का प्राया किसका उप्योग करती है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा गुलुकूज का प्रियोग करती है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि पेपसीन नामक एंजाइम सरीर की किस किरिया में सहायता करती है तो पाचन में बहुत ज़्यादा मदद करती है इसके आगे चलिए और देखे आपके अगला कोशन है कि मानो सरीर का कौन सा अंग रक्त सुधी करण के लिए उतर दाई है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा ब्रिक जो हता है यह आपका रक्त का सुधी करण के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाता है इसके आगे आपके अगला कोशन है कि सरीर के अंगो से हिर्दे तक असुध रक्त लाने वाली वाहिनी क्या खालाती है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा सीराय देखे इसके आगे आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि हिर्दे से सरीर के अंगों तक सुध रख्त ले जाने वाली वाहिनी क्या खालाती है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा धमिनिया इसके आगे आपका अगला कोचन दे रहा है कि एक समान इवा मनुस में रखते चाप कितना होता है तो 80 प्रती 120 mm पारा होता है इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला कोचन दे रहा है कि मनुस के मस्तिक की सबसे बाहरी जिली क्या होती है तो इसे हम Durameter के नाम से जानते हैं चलिए इसके आगे देखिए आपका अगला कोशन है कि मानो सरीर में रक्त चाप किसे से नियंतित होता है तो अधिवरीक गरंथी से नियंतित किया जाता है इसके आगे आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि थाइराइड ग्रंथी का अस्थान कहां है तो थाइराइड ग्रंथी आपके गला में फाया जाता है इसके आगे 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 कोशन है कि मनुस्र के सरीर की सरवादिक सक्तिसाली पेशी कौन है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा जवड़ा इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि नेतरदान में आख का कौन सा भाग प्रियुक्त किया जाता है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा करनिया का प्रियुक्त किया जाता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि आँख के किस भाग पर वस्तु का प्रत्वीम बनता है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा रेटीना पर बनता है इसके आगे आपका अगला कोचन है कि मानुव सरीर का समान ये तापमान कितना होता है तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा 36.9 डिग्री सेल्सियस होता है लेकिन अगर फारेने हाइट में बात करेगा तो 98.6 डिग्री फारेने हाइट होता है इसके आगे आपका देखिया अगला कोशन दे रहा है कि मानो का मस्तिक्स लगभग कितने ग्राम का होता है तो लगभग आपके तेरा सुपचास ग्राम का होता है इसके आगे आपका रेखिया अगला कोचन है कि सरीर में होमोगलोबीन का कार क्या है तो आक्सीजन का परिवहन करना है इसके आगे आपका अगला कोचन है कि कौन सा वीटामिन पानी में घुलनसील है तो इसका उतर आपका हो जाएगा vitamin B आपका पानी में घुरंशिल है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि एक समान मनुष में कितना रक्त में रखते चाप होता है तो 4-5 लिटर होता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि मनुष में बुद्धी एम चतुराई का केंदर क्या है तो सेरी ब्रम होता है cancer को आम तोर पर किस नाम से जाना जाता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा leukemia के नाम से हम जानते हैं देखे इसके आगे आपका अगला question दे रहा है कि pneumonia रोग मानो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा प्रभावित करता है इसके आगे देखे आपका अगला question दे रहा है कि सरीर के अंदर लोह की कमी से उत्पन होने वाला रोग कौन सा है तो रक्त हिंता रोग है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला question है कि हमारे सरीर में लाल रूधीर करिकाओ का निर्मा कहा होता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा अस्ती मजा में होता है इसके आगे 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 का अगला कोशन है कि कुनेन किस रोग की दवा है तो इसका सरी उतर आपका हो जाएगा मलेरिया की दवा है इसके आगे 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 का अगला कोशन है कि कौन सा जीव लेग रुख फैलाता है तो इसका सही उतर आपका हो जाएगा चुहा के द्वारा फैलता है इसके आगे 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 कोशन है कि मनुस्य सरीर में पलाजमा में मुख्य अंस क्या होता है तो मुख्य अंस आपका जल होता है इसके आगे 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 कुछन है कि सरीर के सारे उतकों को अक्सीजन कैसे प्राप्त होती है तो रख्ट के माध्यम से प्राप्त होता है इसके आगे देखिए आपका अगला कोचन है कि सरीर में उतको का निर्मा किसा से होता है तो प्रोटीन से आपका होता है इसके आगे आपका अगला कोचन है कि विटामिन सब्द किसक ने प्रतिपादित किया था तो फंक नामक वैज्यानिक ने प्रतिपादित किया था इसके आगे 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 चलिए और देखे आगे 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 कोशन है कि पित का स्राव किस गरंती से होता है तो यकृत से होता है इसके आगे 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 कोशन है कि कौन सा अंग केवल जन्तु कोशिका में पाये जाता है पादप कोशिका में नहीं तो आपका कोशिका जिली सही उतर आपका हो जाएगा इसके आगे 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 का अगला कोशन है कि कौन सा अंग केवल पादब कोशिका में पाय जाता है जन्तु कोशिका में नहीं तो इसका से उतर आपका हो जाएगा कोशिका भित्ती इसके आगे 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 कोशिका भिती में मुख्य पदार्थ क्या पाये जाता है तो इसका सही उत्र आपका हो जाएगा सेलोज पाये जाता है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि कोशिका की रचना का मुख्य अधार क्या है तो जीव दरब्य है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि प्रोटो प्लाजमा में पाए जाने वाला मुख्य पदार्थ क्या है तो इसका से उत्र आपका हो जाएगा प्रोटीन इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि सुच मजीवों के अध्यान को क्या कहते हैं तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा जीमान विज्ञान कहा जाता है अगला कोशन है कि विटामिन E का रसाइनिक नाम क्या है तो टोको फेराल है इसके आगे चलिए और देखिया आपका अगला कोशन है कि हिर्दय की धरकन को नियंतित करने के लिए कौन सा खनी आवस्यक है तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा पोटैसियम इसके आगे देखिया आपका अगला कोशन है कि टाइफ हाइड में सरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है तो इसका से उत्तर आपका हो जाएगा आथ प्रभावित होता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि मलेरिय सबसे लंबी कोशिका कौन सी है तो तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी कोशिका है इसके आगे चलिए और देखे आपका अगला कोशन है कि राइबोसोम किस प्रकिरिया में महत्पूर भूमिका निभाता है तो प्रप्रोटीन संसलेसर में प्रमुक भूमिका निभाता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि पोधो दुबारा वाई मंडल में जल छोड़ने की क्रिया क्या खालाती है तो इसे हम वास्प उत्र सर्जन कहते हैं इसके आगे आगे आगला कोशन है कि गाय के दूद का रंग किसकी मौजदगी के कारण थोड़ा पीला होता है तो काहिरोटी है कि दूद में कौन सा प्रोटीन पाए जाता है तो केसिन नामक प्रोटीन पाए जाता है इसके आगे आगे आगला कोशन है कि रोधिर में स्वेत रख्त कनिकाओं की अत्यदिक मातरा में उपस्तित रोग विज्ञान की भासा को क्या कहते हैं तो इसका से उत्तर आपका हो केलचियम और फास्पोरस सरीर के किस अंग के लिए लभगारी है तो इसका उत्र हाप का हो सव झाएगा हड़ी है इसके आगये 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 अगला कोचन है कि पोध हरे क्यों दिखाई देते हैं तो क्लोरो फिल की अपस्तिते के एकाणर हरे दिखाई देते हैं अगला आपका कोचन है कि कौन सा विटामिन बच्चों को रिकेट से रोग से बचाता है तो विटामिन D बचाता है इसके आगे आपका अगला कोचन है कि हमारे सरीर में प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा बणी आतमे होता है इसके आगे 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 कोशन है कि अमीबा किसम का जीव है तो एक कोसी का वाला जीव है इसके आगे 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 कोशन है कि पोधो का जनन भाग कौन सा है तो पौधों का जनन भाग आपका पुस्प होता है इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि कौन से रक्त समू का व्यक्ति सभी रक्त दान कर सकता है तो इसका से उतर आपका हो जाएगा उरक्त वाला व्यक्ति सभी को रक्त दान कर सकता है इसके आगे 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 कोशन है कि कौन सा रक्त समुख का व्यक्ति सभी से रक्त ले सकता है तो इसका उत्तर आगे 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 कोशन है कि फलो और सब्जीव में कौन सा विटामिन नहीं होता है तो विटा कांडिया को कहा जाता है इसके आगे आगे आगला कोशन है कि सबसे बड़ा अंडा किसका होता है तो सुत्र मूर्ग का अंडा सबसे बड़ा होता है इसके आगे आगे आगला कोशन है कि मनुस्य में कितने गुण सुत्र होते हैं तो 46 गुण सुत्र होते हैं इसके आगे आगे का अगला कोशन है कि सामाने तक किसके गुर्ण सुत्र से बच्चों का लिंग निधान होता है तो पिता के गुर्ण सुत्र से इसके आगे आगे आपका अगला कोशन है कि स्वर्वथम जीव की उत्पत्ति कहां पर हुई थी तो आपके जल में हुई थी इसके आगे आगे अगला कोशन है कि जीन्त पौधे पर विज बनते हैं किन्तू पुस्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं तो इन्हें हम अंना वृत वी जी के नाम से जानते हैं इसके आगे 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 के लिए ठीके काविछ किस किसके दवारा किया गया था तो एड़ोरड जेनर सो एम से क्यों लगाए जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा कोशन महत्पूर्थ है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना सेर करना और प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा तो चलिए आज के लिए इतना है धन्यबाद